Hello everyone, welcome you all. आज का हमारा msc का टॉपिक है uses of aliphatic nitro compounds in organic synthesis. इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे कि organic synthesis के अंदर हम किस तरीके से aliphatic nitro compounds का यूज कर सकते हैं। तो अगर हम यहाँ पर बात करें नाइट्रो कंपाउंड की, तो यहाँ पर नाइट्रो कंपाउंड इजीली कन्वर्ट हो सकता है दो फंक्शनल ग्रुप के अंदर, जो कि हमारे लिए बहुत ही यूजफुल रहने वाले हैं हमारे organic synthesis के अंदर। और वो जो दो फंक्शनल ग्रुप है वो है अमाइन और कीटोन। तो यहाँ पर है हमारे पास aliphatic nitro ग्रुप, और इस nitrogroup को जब हम रिएक्शन करवाते हैं लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड के साथ में, तो ये रिडक्शन करता है और ये चेंज हो जाता है अमाइन ग्रुप के अंदर। तो इस तरीके से हम aliphatic nitro कंपाउंड से अमाइन ग्रुप का फॉर्मेशन कर सकते हैं। इसी तरीके से जब हम इस aliphatic nitro कंपाउंड की रिएक्शन करवाते हैं T I C L three के साथ में, या फिर आप बोल सकते हो जब हम इसकी नैफ रिएक्शन करवाते हैं, तो ये कन्वर्ट हो जाता है कीटोन के अंदर। तो यहाँ से आपको पता लगा कि जो aliphatic nitro ग्रुप है वो दो मेन ग्रुप के अंदर कन्वर्ट हो रहा है, एक है अमाइन ग्रुप और दूसरा है कीटोन ग्रुप। इसके बाद में हमारा नेक्स्ट पॉइंट जो आता है वो ये बोलता है कि ये जो नाइट्रो कंपाउंड होते हैं वो इजीली इनोलाइज्ड हो सकते हैं। ये जो nitrogroup होते हैं ये हाईली एसिडिक होते हैं, तो इनका जो एसिडिक हाइड्रोजन है वो एब्स्ट्रैक्ट कर लिया जाता है बेस के द्वारा और ये बनाते हैं एनायन। और यहाँ पर जो एनायन का फॉर्मेशन होता है बाद में वो स्टेबलाइज हो जाता है nitrogroup के द्वारा। अब इसे समझने के लिए हम ये रिएक्शन देखते हैं। इसके अंदर हमारे पास है नाइट्रोमीथेन। यहाँ पर आपको aliphatic nitro ग्रुप देखने को मिल रहा है और ये है मीथेन, तो इसे हम बोलेंगे नाइट्रोमीथेन। जब हम इस नाइट्रोमीथेन को ट्रीट करते हैं बेस के साथ में, तो ये बेस यहाँ से एक एसिडिक प्रोटॉन का एब्स्ट्रैक्ट कर लेता है, जिसकी वजह से इस कार्बन पे आ जाता है नेगेटिव चार्ज। अब यहाँ पर इस कार्बन पर नेगेटिव चार्ज है, तो अब ये क्या करेगा, ये जो nitrogroup है ये इसके साथ में कॉन्जुगेशन के अंदर चला जाता है। तो आपको यहाँ पर कुछ इस तरीके की स्ट्रक्चर देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर आपने देखा कि किस तरीके से जो nitrogroup है वो एनायन को स्टेबलाइज कर रहा है। इसके बाद में हमारा जो थर्ड पॉइंट आता है वो ये आता है, यहाँ पर जो नाइट्रोमीथेन और जो टू नाइट्रोप्रोपेन होते हैं वो काफ़ी इजीली अवेलेबल होने वाले कंपाउंड होते हैं। और यहाँ पर अगर हम बात करें नाइट्रोमीथेन की, तो वो क्या करता है, वो बेसिक कंडीशन के अंदर इजीली एनायन का फॉर्मेशन कर लेता है। और ये जो एनायन होता है इसे बाद में क्या हो सकता है, ये एल्काइलेटेड हो सकता है इसकी अल्फा पोजीशन पर, यानी कि यहाँ पर इसके अल्फा पोजीशन के अंदर हम इसका एल्काइलेशन करवा सकते हैं, जिसके बाद में हमें दूसरा नाइट्रो कंपाउंड देखने को मिलता है। अब जो हमें ये दूसरा नाइट्रो कंपाउंड देखने को मिला है, अगर वो प्रोडक्ट रिड्यूस होगा वन डिग्री अमाइन के अंदर, तो हमने वो अभी एनायन देखे थे, वहां पर जो सेकंड वाला एनायन है वो एज ए रिएजेंट यूज होगा इस वाले सिंथोन के लिए। अब ये जो अमीनो ग्रुप है वो क्या होता है, एल्काइलेशन के टाइम पर प्रेजेंट नहीं होता, वो उस टाइम पर हिडन होता है। इस बात को हम इस रिएक्शन से समझते हैं। यहाँ पर हमने लिया है नाइट्रोमीथेन, जिसकी हम रिएक्शन करवाते हैं बेस के साथ में। अब यहाँ पर देखने को मिलेगा आपको अदर नाइट्रो कंपाउंड जो कि एज अ प्रोडक्ट है। अब अगर ये प्रोडक्ट रिड्यूस होगा वन डिग्री अमाइन के अंदर, तो आप इस वन डिग्री अमाइन के सिंथोन के लिए जो रिएजेंट यूज करोगे वो सेकंड वाला रिएजेंट यूज करोगे, जो कि अभी हमने देखा था।
तो ये वाली जो अप्रोच है ये काफी यूजफुल रहती है जब हमें टर्शरी एल्किल ग्रुप से प्राइमरी अमाइन का फॉर्मेशन करना हो। अब इसके बाद में हम बात करते हैं हमारे अगले पॉइंट की। अब अगले पॉइंट के अंदर हम इस nitrogroup का डिस्कनेक्शन देखने वाले हैं। इसके लिए हमारा ये टारगेट मॉलिक्यूल और इस टारगेट मॉलिक्यूल पर जब हम फंक्शनल ग्रुप इंटरकन्वर्जन अप्लाई करते हैं उसके बाद में आपको यहाँ पर रिडक्शन होते हुए दिखाई देगा, जिसके अंदर आपको ये N H two group convert होता हुआ दिखाई देगा एन ओ टू ग्रुप के अंदर। जब हम इसका डिस्कनेक्शन करवाएंगे तो ये जो बॉन्ड है ये वाला बॉन्ड यहाँ से डिस्कनेक्ट होगा और आपको कुछ इस तरीके से सिंथोन देखने को मिलेंगे और इन सिंथोन के जो इनके रिस्पेक्टिव सिंथेटिक इक्विवेलेंट है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। अब इन दोनों सिंथेटिक इक्विवेलेंट का फॉर्मेशन यहाँ पर कर चुके हैं जो कि हमें यूज होंगे इसके सिंथेसिस के दौरान। तो ये था एग्जांपल nitrogroup के डिस्कनेक्शन का। तो अब अगर हमें इस टारगेट मॉलिक्यूल को फिर से सिंथेसिस करवाना हो तो इसके लिए हमें उसके सिंथेसिस प्रोसेस देखनी पड़ेगी। तो इसके सिंथेसिस प्रोसेस के लिए आपको पता है हमने यहाँ पर जो सिंथेटिक इक्विवेलेंट का फॉर्मेशन किया था उन्हीं को यहाँ पर लेंगे एज ए रिएक्टेंट। तो यहाँ पर हमने लिया है aliphatic nitro group containing compound, जिसकी रिएक्शन हम करवाते हैं बेस के साथ में। हम इसके साथ में बेस की रिएक्शन करवाएंगे तो यहाँ पर इस पर आएगा कार्बन पर नेगेटिव चार्ज, क्योंकि इस बेस ने क्या किया, ये जो एसिडिक हाइड्रोजन था इसे एब्स्ट्रैक्ट कर लिया है। अब हम इस पर्टिकुलर स्पीसीज की रिएक्शन करवाएंगे इस वाले कंपाउंड के साथ में, जो कि हमारा दूसरा सिंथेटिक इक्विवेलेंट था। इसके बाद में आपको कुछ इस तरीके से कंपाउंड देखने को मिलेगा। अभी जो पर्टिकुलर कंपाउंड का फॉर्मेशन हुआ है जिसके अंदर आपको एन ओ टू ग्रुप देखने को मिल रहा है, इसकी हम रिएक्शन करवाएंगे लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड के साथ में। फिर यहाँ पर इसका रिडक्शन होगा और रिडक्शन करने के बाद में ये हमारा जो टारगेट मॉलिक्यूल है उसका फॉर्मेशन कर देगा। तो ये था nitrogroup का डिस्कनेक्शन और उसका सिंथेसिस। अब हम बात करते हैं हमारे अगले पॉइंट की। अगला जो पॉइंट है वो बोलता है कि जो alpha beta unsaturated nitro compound है वो डिल्स एल्डर रिएक्शन के अंदर एज ए डाइनोफाइल एक्ट करते हैं, जिसके लिए आपको ये वाली रिएक्शन देखनी पड़ेगी। यहाँ पर है ये डाइइन और यहाँ पर है ये डाइनोफाइल, और इस डाइनोफाइल के अंदर आप देख पा रहे हो कि ये है alpha beta unsaturated nitro compound as a dienophile. जब हम यहाँ पर डिल्स एल्डर रिएक्शन करवाते हैं तो यहाँ पर होता है four plus two cycloaddition reaction, जिसके बाद में आपको यहाँ पर डिल्स एल्डर एडक्ट्स देखने को मिलेगा जो कि कुछ इस तरीके से होगा। अब जब हम इस पर्टिकुलर कंपाउंड का रिडक्शन करवाते हैं तो आपको यहाँ पर ये जो एन ओ टू ग्रुप है ये कन्वर्ट होता हुआ दिखाई देता है एन एच टू ग्रुप के अंदर, और इस पर्टिकुलर कंपाउंड का नाम है साइक्लोहेक्सिलामाइन। तो यहाँ पर आपने देखा कि किस तरीके से हमने alpha beta unsaturated nitro compound की हेल्प से डिल्स एल्डर रिएक्शन परफॉर्म करवाते हुए साइक्लोहेक्सिलामाइन का फॉर्मेशन किया। तो अब हम बात करते हैं हमारे अगले पॉइंट की। नेक्स्ट हमारा पॉइंट है वो कहता है कि जो सेकेंडरी नाइट्रो कंपाउंड है वो कन्वर्ट हो सकता है कीटोन के अंदर जब हम वहां पर T I C L three catalyst का यूज करते हैं। यहाँ पर ये रिएक्शन किस तरीके से होने वाली है तो इसका हम रेट्रोसिंथेसिस भी देखेंगे और सिंथेसिस भी देखेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले हम देखते हैं इसका रेट्रोसिंथेसिस या फिर हम बोल सकते हैं इसका डिस्कनेक्शन। यहाँ पर हम लेंगे कॉन्जुगेटेड इनोन और इस कॉन्जुगेटेड इनोन पर हम अप्लाई करेंगे फंक्शनल ग्रुप इंटरकन्वर्जन। तो यहाँ पर ये जो कीटोनिक ग्रुप है ये चेंज हो जाएगा एन ओ टू ग्रुप के अंदर। अब ये जो N O two group containing compound है इसका हम करवाएंगे डिल्स एल्डर रिएक्शन के बाद में आपको यहाँ पर डाइन और डाइनोफाइल देखने को मिलेगी। और यहाँ पर आप देखोगे कि ये जो डाइनोफाइल है ये आपको ट्रांसफॉर्म के अंदर देखने को मिलेगा।
तो ये था हमारा कॉन्जुगेटेड इनोन का रेट्रोसिंथेसिस। अब अगर हमें इन दोनों से कॉन्जुगेटेड इनोन का वापस से फॉर्मेशन कराना होगा तो इसके लिए हम करेंगे सिंथेसिस, और सिंथेसिस के अंदर हम यहाँ पर लेंगे डाइन और डाइनोफाइल, और ये जो डाइनोफाइल होगा वो ट्रांसफॉर्म में होगा, और इन दोनों की हम करवाएंगे डील्स एल्डर रिएक्शन, जिसके अंदर आपको four plus two cycloaddition reaction होती हुई दिखाई देगी। उसके बाद में आपको इस तरीके का कंपाउंड देखने को मिलेगा। अब ये जो nitro group containing compound है इसके आगे हम करवाएंगे T I C L three की प्रेजेंस के अंदर नेफ रिएक्शन। जैसे हम इसकी नेफ रिएक्शन करवाते हैं ये जो एन ओ टू ग्रुप है ये चेंज हो जाता है कीटोन ग्रुप के अंदर, जिसका कंपाउंड आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर हमने देखा कि किस तरीके से हमने एन ओ टू ग्रुप को कन्वर्ट किया है कीटोन ग्रुप के अंदर नेफ रिएक्शन की हेल्प से। तो ये था आज का हमारा वीडियो जहां पर हमने nitro group के डिफरेंट यूजेस देखे और इस nitro group को कन्वर्ट किया अमाइन और कीटोन ग्रुप के अंदर। तो इस वीडियो के लिए इतना ही। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो please like share and subscribe कीजिए। Thank you.